कि बीच साल पहले हमारा लड़का मुहम्मद रईस खान उमर उसकी 22 साल की थी वो सुल्तानपूर किसी काम से गया था और उसको किसी ने मार के बोरे में भर के लैन के कुड़े भार टेशन के पास फेग दिया और हम लोग एक पंदाज दिन तक ढूंदते रहे पता नहीं चला उसके बाद एक मैने बाद डेश्टी टेलर का कपड़ा लेके बूसटाई और हमने देखा वो मेरे लालकी है मैंने एक मैने तक पागल मैं हो गया और पागल होने के बाद मैंने यह सोच लिया है कि भजाबाद में मेरे लिए ना कोई हिंदू है ना मुसल्मान सब हैं इंसा कोई भी लावारिस हो उसका अंतिम संस्कार करते हैं यह समझते हैं कि यह मेरा बेटा है लावारिस लोग है जिनका कोई भी वारिस नहीं है उसके लिए बहुत-बड़ा काम करते हैं अगर हिंदू है तो उसको जलाना है मुसल्मान है तो उसे दफन करना है लो ऐसा काम करते यजो आप किसी को पैसे भी दे कर के भी नहीं करा सकते हैं हमारे दुकान के सामने ही उनके साइक्ल की दुकान है जो वो चलाते हैं जुह overcome सवारी अल्लाव देता है, इसके लिए नहीं कह रहे हैं कि हम करते हैं हम DAY दिन सोच लेंगे तो दिन हम नहीं कर पाएं, वो करार आ है, हम कर रहे हैं